हेलो प्यारे बच्चो कैसे हो आप बच्चो आज हम आपकी क्लास थर्ड की इंगली की वक्षिट करेंगे बच्चो 63 नंबर नेम ओप स्टुडेंट में आपको अपना नेम लिखना है और डेट लिखने है जिस दिन आप वक्षिट को स्वाल कर लेगे बच्चो हमारा learning area reading and writing रहेगा बच्चो हमारा पहला प्रेशन है फर्स्ट कोश्चन है सर्कल दा नेम सो बड़ एंड राइड देम विद देर पिक्चर्स तो बच्चो यहाँ पर एक पजल दे रखी है उसमें से हमें बड्स नेम ढूनने है ठीक है इस तरह से आपको जिस तर इसी सरस के अंदर से इस box के अंदर से हमें बड्स नेम ढूनने है ठीक है तो फर्स्ट हमने ढून धा है बच्चो फिजन पी आई जी ओन पीजन तो आप देख लिए जी यहाँ पर मैंने अलग से इसकी spelling भी लिख दिया ठीक है फर्स्ट हमने क्या ढूनदा है पिजन होता ह ठीक है, और second तो यहाँ पर hand ढूंड रखा है, ठीक है, यह second hand हो गया bird, ठर्ड बच्चों हमने ढूंडा है, sparrow, sparrow, sparrow मिस होता है, बच्चों, चिडिया, ठीक है, तो third भी हमने birds को ढूंड दिया है, अब बच्चों, fourth हमने ढूंडा है, यहाँ पर crow, c-r-o-w, crow, crow, crow card होता है, बच्चों, कववा, ठीक है, तो fourth भी हमने यहाँ पर ढूंड दिया, यह bird, next ढूंडा है, बच्चों, आपने नीचे आ जाएए, देखिए, यहाँ पर d-u-c-k, duck, d-u-c-k, duck, तो हमने यहाँ पर यह duck ढूंडा है, ठीक है, fifth है हमने डूंडा है, eagle, यह duck के नीचे ही दे रख है, e-a-g-l-e, eagle, ठीक है बच्चों, eagle होता है बच्चों, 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 आप बच्चों, हमने next डूंडा है, यह रहा, p-a-r-o-t, parrot, p-a-r-o-t, parrot, parrot होता है बच्चों, तो बच्चों, इस तरह से अपने 7 bird जोने हैं, अब बच्चों, बच्चों, हमारा owl, ow, owl, ow, owl, he, वो, parrot होता है, तो बच्चों, इस तरह से आपको इसके अंदर से, puzzle के अंदर से, birds नेम ढूंडने ठीक है, ढूंदे तो हमने कितने birds ढूंडे हैं, 8 birds के वच्चों, 8 birds के नेम ढूंडे हैं, 1st chosen, 2nd है hand, 3rd है sparrow, 4th है crow, 5th है duck, 6th eagle, 7th parrot और 8th है बच्चो आउन ठीक है बच्चो अब आपका first question हो गया है नीचे बच्चो इसी तरह से आपको picture देकर इनके names लिखने है ठीक है तो first picture है बच्चो pigeon की ठीक है कबूतर की तो यह दो कबूतर है तो हम pigeon के पीछे s लगाएंगे ठीक है P-I-G-O-N-S pigeons P-I-G-E-O-N-S pigeons मतलब कबूतर तो यहाँ पर 2 है इसलिए हमने s लगाया है अब बच्चो इसी तरह से पतक भी 2 है duck कितनी है दो है तो duck के पीछे भी s लगाएंगे duck की spelling होते है D-U-C के duck बतक तो यहाँ पर कितनी दो बतकी है इसलिए पीछे s लगा दिया ठीक है अब यहाँ पर यह तोते की picture है एक ही तोता है तो इसकी spelling लिखे है और बच्चो अगला है यह picture है बच्चो इगल की E-A-G-L-E इगल ठीक है बच्चो नेक्स्ट है बच्चो picture sparrow की यानि चिडिया S-P-A-R-O-W sparrow यह picture है बच्चो hen की H-E-N hen और बच्चो इधर picture है आउल की आउल की spelling होते है बच्चो O-W-L-O-L-O-L-O-L मतलब उल्लू यह हो गई उल्लू की spelling आउल की अब बच्चो यह picture है क्रो की कव्वा की कव्वा की spelling होते है बच्चो C-R-O-W-K-R-O तो बच्चो आज हमने क्या सीखा आज हमने सीखे बर्स नेम तो आपको भी बर्स नेम लर्न करने है और राइट करने है और अपनी जो आपकी workbook है उसको complete करके अपनी टीजर जी को भी दिखाना है तो वीडियो अच्छा लगा हो कि लाइकन शेर कर दीजिएगा और चैनल को भी जल्दी से सब्स्क्राइब कर दीजिएगा थैंक यू वेव गूद डेए